हेलो बच्चों, आज हम गैफी जिराफ और उसकी मा फैनी को रंगों का एक मज़ेदार खेल खेलते हुए देखेंगे एक दिन फैनी ने एक घर बनाया और गैफी को चित्र के कुछ हिस्सों को एक से नौ का क्रम देने के लिए कहा गैफी ने दर्वाजे के उपर एक, खिड़की के उपर दो, घर की दिवारों पर तीन, छत पर चार, तालाब पर पाँच, सूरच पर छे, पौधों पर साथ, खूलों पर आठ और आखिर में बादल के उपर नौ लिखा बहुत बढ़िया गैफी, तो आपने देखा इस चितर के नौ भाग हैं गैफी, इस चितर के नीचे एक से नौ को लिखो, और प्रत्येक संख्या के आगे आगे आपको एक रंग का नाम भी लिखना है बहुत अच्छे गैफी, अब संख्याओं के आगे लिखे हुए रंगों को चितर में लिखी संख्याओं में ढूंड कर सही रंग भरो जब तक तुम रंग भर रही हो, तब तक मैं रसोय में कुछ खाने के लिए बनाती हूँ बच्चों, है ना ये खेल मज़ेदार? बच्चों, क्या आप मुझे बता सकते हैं, गैफी को घर की दीवारों को किस रंग से रंगना चाहिए? काला, बिल्कुल सही, गैफी ने दीवार पर संख्या तीन लिखी थी, और काला संख्या तीन का रंग है गैफी अब छट की ओर देखती है, छट की संख्या चार है, वो छट को घूरे रंग से रंग देती है तालाब की संख्या पांच है, वो उसे सफेद रंग से रंग देती है बच्चों, अब आप बताईए, गैफी को सूरज में कौन सा रंग भरना चाहिए? बिल्कुल सही, सूरज में संख्या चे है, और संख्या चे पर पीला रंग लिखा है, इसलिए वो सूरज को पीले रंग से रंगेगी अब बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि चितर का कौन सा भाग संख्या साथ है? आपने सही पहचाना, पौधे और संख्या साथ का रंग क्या है? हरा, बिल्कुल सही, इसलिए वो पौधों को हरे रंग से रंगेगी आईए, अब देखते हैं संख्या आठ पर क्या है? संख्या 8 पर फूल है और संख्या 8 का रंग लाल है इसलिए फूल लाल रंग के होंगे और अंत में बादल की संख्या 9 है और संख्या 9 का रंग नीला है इसलिए वो बादलों को नीले रंग से रंग देती है चित्र तैयार है शाबाज क्याफी, सच में ये चित्र बहुत सुन्दर लग रहा है इस वीडियो में हमने संख्या एक से नौ का उप्योग करके रंगना सीखा आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा